चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हमने Oxidation number से रिलेटेड चीजें पढ़ ली हैं, हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा? Oxidation number calculation में हमने ये सीखा कि एवरेज Oxidation number कैसे निकालते हैं, इंडिविजुअल Oxidation number कैसे निकालते हैं, स्ट्रक्चर दिया जाए तो। पेरोक्सी लिंकेज सीखी हमने, पेरोक्सी लिंकेज की ट्रिक सीखी, oxidation reduction को हमने समझा क्या होता है। अब हम Oxidation number के एप्लीकेशन पर चल रहे हैं। तो पहला एप्लीकेशन है टू कंपेयर acidicstrength, ठीक है। तो acidicstrength मुझे कंपेयर करानी है तो सिंपल सी चीज होती है क्या, acidicstrength आपको ऑक्साइड या ऑक्सी एसिड में कंपेयर करानी होगी तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है oxidation number of central atom. आप क्या करो, सेंट्रल एटम, सीए मतलब क्या होता है, सेंट्रल एटम। तो आपको करना क्या है, सेंट्रल एटम का Oxidation number निकालना है। जितना ज्यादा Oxidation number उतनी ज्यादा acidicstrength होती है। मैं अप्लाई करके दिखा देता हूं आपको। जैसे पहला क्वेश्चन मैं ले रहा हूं, HClO4, HClO3, HClO2 और HClO, ठीक है, ये होते हैं। इसका नाम है परक्लोरिक एसिड, परक्लोरिक एसिड, इसका क्लोरिक एसिड, इसका क्लोरस एसिड और इसका हाइपोक्लोरस एसिड, ठीक है। तो मैं इसका आंसर लिख रहा हूं, आंसर ऐसा होगा acidicstrength का। क्यों होगा? अगर मैं यहां आपसे पूछूं Cl की Oxidation number निकालो तो कैसे निकालोगे आप? 1 plus x minus eight is equal to zero, तो प्लस सेवन आएगी। यहां 1 plus x minus six is equal to zero, plus five आएगी। यहां 1 plus x minus four is equal to zero, plus three आएगी। 1 plus x minus two is equal to zero, plus one आएगी। तो Oxidation number ज्यादा तो acidicstrength ज्यादा होगी। एक और क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड देखना ध्यान से। H2SO4 में और H2SO3 में कंपेयर कराना है, इन दोनों में बताओ जरा। तो H2SO4 में Oxidation number निकालो, क्या आएगा? आ, 2 plus x minus eight is equal to zero, plus six, तो यहां मैंने प्लस सिक्स लिख दिया। 2 plus x minus six is equal to zero, तो प्लस फोर आएगा और प्लस सिक्स बड़ा है प्लस फोर से। Oxidation number ज्यादा तो acidicstrength ज्यादा। समझ गए बात को? इस तरीके से चलना है। अब एक इसमें एक्सेप्शन भी होता है जो कि आप जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऑर्गेनिक में पढ़ोगे, यहां पर आप बस इसको ध्यान रखो। H three P O four, H three P O three, H three P O two, ये एक्सेप्शन है इसमें। अगर मैं इसको Oxidation number से करता तो इसकी निकालोगे फॉस्फोरस की प्लस फाइव आएगी, आपको Oxidation number निकालना आती है अच्छे से, है ना। इधर क्या है प्लस थ्री और इधर क्या है प्लस वन। अगर मैं आंसर लिखता तो ये आना चाहिए था, जबकि इसका आंसर ये ना होके आंसर इसका अपोजिट होता है।
Oxidation number कम होने के बावजूद भी क्या है, acidicstrength इसकी ज्यादा होती है। एक्चुअल में Oxidation number कोई रीजन नहीं है इसका, बस एक तरीका है acidicstrength निकालने का। सही रीजन तो ये होता है कि आप एसिड से H प्लस निकालो तो जो कॉन्जुगेट बेस बनेगा आपका, जो नेगेटिव आयन बनेगा H निकालने के बाद, वो स्टेबल होना चाहिए। तो ये जो होता है ये हम जीओसी में पढ़ेंगे, उसमें एक क्राइटेरिया आता है, एक फैक्टर होता है रेजोनेंस, उससे हम इसको समझते हैं। अभी सिर्फ आप Redox Reaction पढ़ रहे हो तो इसको ध्यान रखना, ये एक्सेप्शन है, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन क्या होगा, ब्रैकेट में लिख देता हूं, ड्यू टू रेजोनेंस, और रेजोनेंस को हम कहां पढ़ेंगे, जीओसी में पढ़ेंगे। तो अभी आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, बस ऑर्डर ध्यान रखना, ठीक है। और ये पॉइंट ध्यान रखना, जीओसी में हम इसको कवर करेंगे रेजोनेंस को। तो ये बात हो गई ऑक्सी एसिड्स की, बस आपको ये ध्यान रखना है, उसके अलावा सभी जगह यही लगा देना, सही आंसर आता है, बस इसमें आंसर गलत आता है Oxidation number से, तो इसका सही आंसर ये है। चलो अगर ऑक्साइड आ गए आपके पास, जैसे फोर्थ नंबर पे चलता हूं, SO3 और SO2, तो ऑक्साइड में भी यही लगाना है, Oxidation number ज्यादा तो acidicstrength ज्यादा, तो प्लस सिक्स और प्लस फोर, तो इसकी ज्यादा, तो ऑक्साइड में भी आप लगा दिया करो। चलो आगे बढ़ते हैं अगले एप्लीकेशन पर। सेकंड एप्लीकेशन है टू डिटरमाइन मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। किसी भी पर्टिकुलर कंपाउंड का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको निकालना होता है, इसका मैंने यहाँ क्वेश्चन भी लिख रखा ताकि समझ में आ जाए। तो इसको हम करेंगे कैसे, इसके लिए आपको एक पॉइंट ध्यान रखना है, क्या, the sum of, the sum of oxidation number, ये अपन ने रूल्स में भी लिखा था, एक बार फिर लिख रहा हूं, the sum of oxidation number of all the elements, all the elements in a molecule, in a molecule is zero. ये आप जानते ही हो। अगर आयन होता तो चार्ज के बराबर होता है, मॉलिक्यूल होता है तो, या कंपाउंड होता है तो जीरो होता है। जैसे आपको यहां क्या बोल रखा है, इन्होंने तीन एटम दे रखे हैं आपको एबीसी, और इनकी इंडिविजुअल Oxidation number गिवन है। आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताना है, तो कुछ नहीं, सीधा सीधा हिट एंड ट्रायल मेथड लगाएंगे। मान लो ऑप्शन ए अपन स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखना, ए बी सी टू, तो इनके Oxidation number का सम क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। पुट कर दो, ए की कितनी है प्लस टू, बी की कितनी है प्लस फाइव, और सी की कितनी है माइनस टू, लेकिन दो सी लगे हैं तो minus two into two minus four, पांच और दो सात में से चार गया तीन, ये जीरो आ रहा है क्या, नहीं, मतलब ये गलत है। इस तरीके से आप चलते जाओ। सेकंड ऑप्शन देखो, बी की कितनी है पांच, तो पांच इंटू दो, ए की कितनी है दो, लेकिन दो ये लगे हैं, होल ट्वाइस लगा है, ठीक है, दो का डबल, दो का डबल कितना चार, सी की कितनी है माइनस दो, माइनस दो इंटू तीन माइनस छह, और उसका भी डबल माइनस बारह, पांच इंटू दो दस, चार चौदह, माइनस बारह, क्या आ रहा है दो, ये जीरो आ रहा है क्या, नहीं, तो गलत है। इस तरीके से चेक करना होता है। थर्ड देखो, ए की कितनी है दो, तो तीन इंटू दो सिक्स, प्लस बी की कितनी है पांच, लेकिन होल ट्वाइस बाहर लगा है तो पांच का डबल दस, प्लस सी की कितनी है माइनस दो, चार इंटू माइनस दो माइनस आठ, और होल ट्वाइस लगा है तो डबल माइनस सोलह, तो ये टेन सिक्सटीन हो गया, टेन और सिक्स, और ये माइनस सिक्सटीन, ये जीरो, मतलब यही आंसर है।
इस तरीके से आपको करना है। किसी भी पर्टिकुलर मॉलिक्यूलर फॉर्मूले को डिटरमाइन करना है क्वेश्चन में तो आपको हिट एंड ट्रायल लगाओ और जो भी आपका यहाँ पर Oxidation number दिए हैं उसको ऑप्शन में पुट करो। अगर जीरो आ रहा है मतलब आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेटिस्फाई हो गया। इस तरीके से करते हैं। समझ गए दोनों? चलो इसको नोट करो, फिर थर्ड एप्लीकेशन पे चलते हैं अपन। लिख लो इसको पहले। चलो आगे बढ़ते हैं। थर्ड और वेरी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है इसका, oxidising agent और reducing agent. एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है इस पर बेस्ड। oxidising agent को हम ऑक्सीडेंट और reducing agent को रिडक्टेंट भी बोलते हैं। अगर आपको रिएक्शन गिवन है तो हम Oxidation number की हेल्प से निकाल सकते हैं, लेकिन उससे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि oxidising agent क्या होता है। तो ओ ए के बारे में मैं लिख रहा हूं, oxidising agent होता है जो, oxidising agent क्या है, रिड्यूसेस, रिड्यूसेस इटसेल्फ, मतलब जो खुद को रिड्यूस करे, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करे तो उसको oxidising agent बोलते हैं। मतलब सामने वाले के बारे में पता लगाते हैं, मतलब जैसे मैं हूं, अगर मैंने सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर दिया तो मैं एक oxidising agent हूं, ऐसा है। अगर मैंने सामने वाले को रिड्यूस कर दिया तो मैं एक reducing agent हूं। इस तरीके से बात करते हैं अपन। आर ए का मतलब ऑक्सीडाइजेस, ऑक्सीडाइजेस इटसेल्फ, मतलब सिंपल सी बात है, oxidising agent का मतलब क्या होता है, जो सामने वाले को ऑक्सीडाइज करे। अगर सामने वाले को ऑक्सीडाइज करता है तो खुद को रिड्यूस करता है। समझ गए? reducing agent क्या होता है, सामने वाले को रिड्यूस करे, अगर सामने वाले को रिड्यूस करता है तो खुद को ऑक्सीडाइज करता है। तो oxidising agent मतलब रिड्यूसेस इटसेल्फ, खुद को रिड्यूस करना मतलब सामने वाले को ऑक्सीडाइज करना। reducing agent मतलब ऑक्सीडाइजेस इटसेल्फ, खुद को ऑक्सीडाइज करना मतलब सामने वाले को क्या करना, रिड्यूस करना। अब इसका पता कैसे लगाओगे, सिंपल सी बात है, Oxidation number की हेल्प से। oxidising agent क्या है, रिड्यूसेस इटसेल्फ का मतलब क्या है, Oxidation number इसकी खुद की क्या हो रही होगी, कम, और यहां Oxidation number क्या हो रही होगी, बढ़ रही होगी। सिंपल सा है, देखो जैसे अप्लाई कर लेंगे तो समझ में आ जाएगा। Cu plus NO3 negative, इससे बन रहा है Cu2 plus plus NO2, ऐसे एक रिएक्शन आपको दे रखी है, ठीक है, बैलेंस नहीं है, ऐसे ही बस बोल रखा है। आप बताओ इसमें oxidising agent और reducing agent क्या क्या है। तो सिंपल सी बात है, आप क्या करोगे, जिस एलिमेंट का Oxidation number चेंज हो रहा है कंपाउंड में उसका Oxidation number लेंगे। जैसे यहां तो एक ही एलिमेंट है तो इसी का लेना पड़ेगा, तो Cu का यहां जीरो है, ध्यान से सुनना, इसका जीरो है, इसका क्या है प्लस टू, यहां ऑक्सीजन का तो माइनस टू है, यहां भी माइनस टू है, तो हम नाइट्रोजन का निकालेंगे। नाइट्रोजन का निकालो, x minus six is equal to minus one मतलब प्लस फाइव, ये निकालना आपको आता है अच्छे से। X minus four is equal to zero मतलब प्लस फोर। अब ध्यान से देखना जरा, कॉपर, कॉपर जीरो से प्लस टू में जा रहा है, कॉपर जीरो से प्लस टू में जा रहा है, तो ये खुद को क्या कर रहा है, जीरो से प्लस टू क्या हो रहा है, Oxidation number बढ़ रही है ना, तो यहाँ Oxidation number बढ़ रही है, Oxidation number बढ़ रही है तो इसका खुद का क्या हो रहा है, oxidation, मतलब खुद का oxidation हो रहा है, तो ये हो गया reducing agent. समझ रहे हो बात को? खुद का oxidation कर रहा है ना, मतलब सामने वाले को रिड्यूस कर रहा है। इधर देखना जरा, प्लस फाइव से प्लस फोर पर गए तो Oxidation number क्या हुई, कम हुई। Oxidation number कम होने का मतलब ये खुद को क्या कर रहा है, रिड्यूस, मतलब ये क्या हो जाएगा, oxidising agent. तो ये क्या हो गया, oxidising agent. और वैसे भी Redox Reaction अगर है, एक आपने पता कर लिया रिड्यूसिंग, तो दूसरा ऑटोमेटिकली ऑक्सीडाइजिंग ही होगा ना, तभी तो Redox Reaction बोलोगे, है ना। एक और एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लो ऐसा लिखा है MnO4 नेगेटिव, ठीक है, ध्यान से देखना, प्लस आई माइनस, इससे बन रहा है I two plus one two plus. बताओ इन दोनों में से कौन ऑक्सीडाइजिंग और कौन reducing agent होंगे? आपसे रिएक्टेंट के बारे में पूछेंगे, ध्यान से देखना। Mn की oxidation number plus seven, X minus eight is equal to minus one, यहां साफ साफ चमकता हुआ माइनस वन, यहां पर आई टू है तो जीरो और Mn पे चमकता हुआ प्लस टू। अब बताना जरा क्या क्या हो रहा है। प्लस सेवन से, प्लस सेवन से प्लस टू, क्या है ये? Oxidation number में कमी, मतलब Oxidation number कम हो रही है, मतलब खुद का क्या कर रहा है ये, reduction, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, oxidising agent. और अगर ये ऑक्सीडाइजिंग है, आप इसको रिडॉक्स बोल रहे हो, तो ऑब्वियसली ये reducing agent ही होगा। एक बार चेक भी कर लेते हैं कैसे, माइनस वन से जीरो Oxidation number बढ़ रही है। Oxidation number बढ़ने का मतलब क्या है, खुद को क्या कर दिया इसने, ऑक्सीडाइज, तो सामने वालों क्या कर देगा, रिड्यूस। तो बहुत सिंपल सी कहानी है, oxidising agent क्या करता है, oxidising agent जो अपने आप को रिड्यूस करे, और reducing agent मतलब जो अपने आप को ऑक्सीडाइज करे, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब ये तो बात हो गई रिएक्शन बेस्ड। अगर आपको रिएक्शन दिए तब आप आराम से बता सकते हो कौन oxidising agent कौन reducing agent. अब कई बार क्या है, वो सिंपल सा एक कंपाउंड लिख देते हैं कि बताओ ये कंपाउंड क्या है, oxidising agent है कि reducing agent है। तो उसको पता करने के लिए रिएक्शन नहीं देंगे, सिर्फ कंपाउंड बोल देंगे। मान लो आपसे बोल दिया K two C R two O seven क्या है, लो अब क्या करोगे, तो उसके लिए तरीका क्या है वो मैं बता रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। उसके लिए आपको एक पॉइंट ये ध्यान रखना पड़ेगा कि हर एक एलिमेंट की लोएस्ट और हाईएस्ट Oxidation number आपको पता होनी चाहिए। तो कौन-कौन से एलिमेंट आपको याद रखने हैं वो मैं यहां लिख देता हूं। Elements कार्बन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, सल्फर हो गया, क्लोरीन हो गया, ठीक है, क्रोमियम, चलो इसको अभी अलग से लिख ले, क्रोमियम, क्लोरीन हो गया, इसके बाद ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ठीक है, और क्रोमियम हो गया, एमएन हो गया और ऑस्मियम, इनके अलग से यहां लिख देता हूं ना, क्रोमियम, एमएन और ऑस्मियम, ठीक है, ये तीन आपको अलग से ध्यान रखने पड़ेंगे। यहां क्या लिख रहा हूं मैं, हाईएस्ट Oxidation number, और यहां लिख रहा हूं मैं लोएस्ट Oxidation number, हाईएस्ट और लोएस्ट। अगर आपको ये याद हो जाए तो काम हो जाएगा। देखो कार्बन क्या है, हाईएस्ट Oxidation number plus four और मिनिमम माइनस फोर। नाइट्रोजन का मिनिमम माइनस थ्री होता है और हाईएस्ट प्लस फाइव, सेम फास्फोरस का भी ऐसे ही होता है। सल्फर का माइनस दो से प्लस सिक्स जाता है, ये अपन ने बात भी की थी जब रूल्स लिखे थे। माइनस वन से प्लस सेवन जाता है इसका, इसका माइनस टू से प्लस टू और इसका माइनस वन से प्लस वन, बहुत ईजी याद रखना है ना। क्रोमियम का क्या है, जीरो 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 मिनिमम इनका जीरो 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 है और मैक्सिमम प्लस सिक्स, इसका प्लस सेवन और इसका प्लस एट, ये अलग से आपको ध्यान रखने हैं। अब आप ये याद हो जाएगा ना तो आप फिर आसानी से बता सकते हो। कैसे, मैं तीन केस बना रहा हूं। केस वन, केस वन क्या कहता है, if an element, if an element in a compound, in a compound is present in, is present in maximum oxidation number, then, अब एक बार बताओ, अगर कोई एलिमेंट अपनी मैक्सिमम Oxidation number में है तो उससे ऊपर थोड़ी जाएगा, उससे नीचे ही आएगा ना, और अगर उससे नीचे आएगा तो वो खुद को क्या करेगा, रिड्यूस, और खुद को रिड्यूस करने वाला क्या होता है, oxidising agent. मतलब then compound acts as an oxidising agent, ऐसा होता है। जैसे कोई भी कंपाउंड ले लो, सपोज मैं यहां लिखता हूं K two C R two O seven, तो K two C R two O seven में इसका Oxidation number क्या है, प्लस सिक्स है, तो मैक्सिमम Oxidation number में है, इसका मतलब ये oxidising agent होगा। K M N O four plus seven maximum में है, oxidising agent होगा। O S O four, O five O four नहीं होता ये, O S O four osmium है, ये ध्यान रखना है ना, O S O four osmium plus eight maximum में। H N O three, H N O three plus five maximum में। H two S O four plus six sulphur की मैक्सिमम है। तो Oxidation number अगर मैक्सिमम होगी, और यूजुअली सेंट्रल एटम का ही आपको निकालना पड़ेगा यहाँ पे, है ना, अगर वो मैक्सिमम है तो oxidising agent होगा, ठीक है। केस टू देखना ध्यान से। केस टू क्या कहता है, केस टू ये कहता है कि if an element, if an element in a compound, in a compound is present in, is present in minimum oxidation number, अगर मिनिमम Oxidation Number में है तो उससे नीचे थोड़ी जाएगा, अब तो वो ऊपर आएगा तो खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, और खुद को ऑक्सीडाइज करने वाला क्या होता है? Reducing agent. खुद को ऑक्सीडाइज करने वाला क्या होता है? Reducing agent. Then compound acts as an reducing agent. जैसे NH3, यहां माइनस तीन है, देखो मिनिमम माइनस थ्री होती है, PH3 minus three, H two S minus two, H C L minus one, इस टाइप से, ठीक है। तो केस वन क्या है? अगर कोई एलिमेंट अपनी मैक्सिमम Oxidation Number में है तो वो उससे ऊपर तो जाएगा नहीं, क्यों? आपने मैक्सिमम पहले बोल दिया तो उससे ऊपर थोड़ी जाएगा, तो वो नीचे आएगा, और अगर वो नीचे आया तो Oxidation Number खुद की कम कर रहा है, और जो खुद की Oxidation Number को कम करता है मतलब रिड्यूसेस इटसेल्फ, मतलब oxidising agent. Case one. Case two सुन लो, अगर कोई एलिमेंट, यूजुअली सेंट्रल एटम का निकालना होता है, अगर कोई एलिमेंट आपका मिनिमम Oxidation Number में है तो उससे नीचे वो जाएगा नहीं, तो वो उससे ऊपर आएगा, उससे ऊपर आने का मतलब क्या? Oxidation Number बढ़ाएगा, किसकी? खुद की। तो खुद की Oxidation Number बढ़ाएगा तो ऑक्सीडाइजेस इटसेल्फ, मतलब क्या हो गया वो? Reducing agent. समझ गया बात को? अब इसके अलावा एक तीसरा केस भी हो सकता है कि अगर ना तो मैक्सिमम हो ना ही मिनिमम हो, बीच में कहीं हो, इंटरमीडिएट Oxidation Number हो, तो क्या होगा? तो वो oxidising agent और reducing agent दोनों ही हो सकता है। क्यों? वो ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है। तो पहले आप ये इतना नोट करो, फिर मैं केस थ्री यहां लिख देता हूं, जगह नहीं बची यहां पे, केस थ्री यहां लिख रहा हूं, ठीक है, नोट करो इसे। चलो आगे बढ़ते हैं केस थ्री पर। केस थ्री क्या कहता है? If, if an element, if an element in a compound, if an element in a compound is present in, is present in intermediate, intermediate oxidation number, अगर इंटरमीडिएट मतलब बीच में हुई, मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में अगर हुई intermediate oxidation number, then compound will act as OA and RA both. Oxidising agent और reducing agent दोनों की तरह काम करेगा। जैसे अगर मैं आपके सामने लिखता हूं क्या, H3PO3, तो फास्फोरस की Oxidation Number निकाल लो फटाफट से, क्या आएगी? तीन प्लस एक्स माइनस छह इज इक्वल टू जीरो, मतलब प्लस थ्री। फास्फोरस की मिनिमम क्या होती है? माइनस थ्री, मैक्सिमम क्या होती है? प्लस फाइव, इनके बीच में आ रही है, मतलब O A R A both, दोनों होगा, ये ओ ए भी होगा और आर ए भी होगा। अगला एक एग्जांपल और लेते हैं।
अगर मैंने लिखा यहां पर एच एन ओ टू, ध्यान से देखना एच एन ओ टू, तो नाइट्रोजन की निकालो जरा, यहां फास्फोरस की निकाली थी, यहां नाइट्रोजन की निकालो, क्या आएगी one plus x minus four is equal to zero plus three. Nitrogen की क्या होती है minus three two plus five nitrogen की भी होती है, तो प्लस थ्री इनके बीच में आ रही है, मतलब ये भी ओ ए होगा और आर ए होगा। इस तरीके से चेक करते हैं, बहुत ईजी है। जैसे कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं यहां पर, आइडेंटिफाई oxidising agent और reducing agent. अभी तो मैंने यहां इक्वेशन दे रखी है और कंपाउंड भी दे रखे हैं, दो टाइप के क्वेश्चन इसमें होंगे, दोनों कवर कर लेते हैं अपन। इक्वेशन का मैंने बताया था कैसे करोगे, एमएन की Oxidation number यहां निकालोगे प्लस सेवन, यहां सल्फर की निकालो x minus six is equal to minus two, x minus six is equal to minus two plus four हो जाएगा, यहां x minus eight is equal to minus two plus six, और यहां चमकता हुआ प्लस टू। ठीक है, अब ध्यान से देखना, प्लस सेवन से प्लस सेवन से प्लस टू Oxidation number कम हो रही है। बताओ जरा, Oxidation number अगर कम हो रही है तो ये खुद को क्या कर रहा है, रिड्यूस, मतलब ये क्या हो गया, oxidising agent, खुद को रिड्यूस कर रहा है ना, तो सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर रहा है। ठीक, अगर ये oxidising agent है तो अगर रिडॉक्स बोल रहे हो तो ऑटोमेटिकली दूसरा रिड्यूसिंग होगा। चेक कर लेते हैं, चार से छह Oxidation number बढ़ रही है, खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है, मतलब reducing agent होगा। सही है, बहुत सिंपल है यार, सबका फेवरेट है ये चैप्टर। आइडेंटिफाई ओ ए आर ए और बोथ, दोनों चेक करने हैं आपको, ओ ए भी आर ए भी, और ये भी बताओ कि दोनों कौन से हैं। ध्यान से देखना, एच टू ओ टू में ऑक्सीजन क्या है, माइनस वन, हाइड्रोजन तो प्लस वन होता है ना, ऑक्सीजन माइनस वन है, ऑक्सीजन की माइनस टू से लेकर प्लस टू तक जाती है, मिनिमम माइनस टू और मैक्सिमम प्लस टू, तो माइनस वन इनके बीच में है, मतलब ओ ए आर ए बोथ, तो ओ ए प्लस आर ए दोनों होगा ये। ठीक है, ओ ए प्लस आर ए मतलब दोनों बोथ को मैं ऐसे लिख रहा हूं। एनओ टू बताओ, इसका प्लस फोर है, नाइट्रोजन की माइनस थ्री से लेकर प्लस फाइव तक जाती है, तो प्लस फोर बीच में आ रहा है, मतलब O A plus R A, O A भी होगा और आर ए भी होगा। अगला देखो एच थ्री पी ओ फोर, इसका प्लस फाइव है और फास्फोरस की मैक्सिमम प्लस फाइव होती है, मतलब मैक्सिमम Oxidation number में अगर कोई होता है तो वो अपने आप को रिड्यूस करेगा, तो सामने वालों को ऑक्सीडाइज करेगा, तो oxidising agent हो जाएगा। सही है ना, सीधा सा है। एच सी एल ओ फोर, इसका बताओ प्लस सेवन, क्लोरीन का मैक्सिमम, मिनिमम माइनस वन और मैक्सिमम प्लस सेवन। अच्छा, अगर मैक्सिमम में है तो ओ ए होता है, मिनिमम में है तो आर ए होता है, बीच में दोनों होता है। ठीक है, सी एच फोर कार्बन का चेक करो, माइनस फोर, कार्बन अपनी मिनिमम में है, क्यों, माइनस फोर से प्लस फोर होती है ना इसकी, तो ये मिनिमम में है, और जो अपने मिनिमम में होता है तो वो बढ़ाएगा, खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, तो सामने वाले को रिड्यूस, मतलब reducing agent. ऐसा बहुत सिंपल है। M N O two last एक और देख लो, एम एन का प्लस फोर, एम एन का वेरी करता है जीरो से लेकर कहां तक, प्लस सेवन तक, मतलब प्लस फोर इसके बीच में है, ओ ए प्लस आर ए। ठीक है, इनकी मैं यहां लिख देता हूं, मिनिमम क्या है minus three, maximum plus five, chlorine की मिनिमम माइनस वन और मैक्सिमम प्लस सेवन। तो वो जो मैंने हाईएस्ट और लोएस्ट Oxidation number का आपको टेबल बनवाया था उसको याद कर लोगे तो इस टाइप के क्वेश्चन बन जाएंगे। और ये वाले क्वेश्चन तो ये समझ लो कि आपके लिए उन्होंने फेंक दिए नंबर, क्यों भाई एक क्वेश्चन दिए तो आप निकाल सकते हैं ना Oxidation number, डायरेक्ट देख के आंसर बता दोगे। ठीक है ना, फटाफट से इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं, फोर्थ एप्लीकेशन पर चलते हैं। टू फाइंड equivalent weight, आपको किसी एलिमेंट का, कंपाउंड का या आयन का equivalent weight निकालने को बोलेंगे तो equivalent weight को पहले हम समझ लेते हैं, बेसिक डेफिनेशन क्या होती है। Equivalent weight की डेफिनेशन लिख रहा हूं मैं, ध्यान से लिखना है ना। तो equivalent weight क्या होता है पहले ये समझना जरूरी है, फिर तो हम फाइंड कर ही लेंगे, बहुत आसान तरीके होते हैं, ठीक है। तो equivalent weight को मैं डिफाइन कर रहा हूं ऐसे, the weight of element, the weight of W T मतलब वेट है ना, the weight of element which reacts और displaces, reacts और displaces from a compound, from a compound 1 gram hydrogen, 1 gram hydrogen और 8 ग्राम ऑक्सीजन, 8 ग्राम ऑक्सीजन और 35.5 gram chlorine is called equivalent weight of that element, of that element. समझना जरा बात को, तीन तरीके से आप बता सकते हो कि कोई भी एलिमेंट है वो 1 ग्राम हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करे या डिस्प्लेस करे किसी कंपाउंड से। 8 ग्राम ऑक्सीजन ले सकते हो आप, अगर हाइड्रोजन के बजाय ऑक्सीजन लेना चाहो तो ऑक्सीजन ले सकते हो, अगर इसके बजाय आप क्लोरीन लेना चाहो तो उसको भी ले सकते हो, 35.5 ग्राम। अब इसका मतलब क्या है उसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल से समझाऊं, सपोज मेरे पास रिएक्शन लिखी है Mg plus O2, ठीक है, 2Mg plus O2 gives 2MgO। आपको इसमें इस एलिमेंट का Mg का equivalent weight निकालना है। तो अगर मैं equivalent weight इसका निकालूं तो आप बताओ जरा Mole Concept से मैं इसको किस फॉर्म में पढ़ रहा हूं, वेट के फॉर्म में। तो मैं ऐसा बोलूंगा कि 2 इंटू ट्वेंटी फोर इसका atomic weight है ना, तो 2 इंटू ट्वेंटी फोर ग्राम से O2 कितना रिएक्ट कर रहा है, इसका वेट कितना है 32 ग्राम। तो 2 इंटू ट्वेंटी फोर का मतलब कितना हो गया, 48 gram Mg is reacted with 32 gram O2। तो मुझे बताओ अगर इसका 8 ग्राम रिएक्ट करे, 8 ग्राम रिएक्ट करे तो इसका कितना करना चाहिए। ध्यान से देखना जरा, अगर इसका 8 ग्राम, क्योंकि ऑक्सीजन के रेस्पेक्ट में हम 8 ग्राम लेते हैं, अगर इसका 8 ग्राम करवाना है तो 4 से डिवाइड करना पड़ेगा, यहां 4 से डिवाइड करोगे तो यहां भी 4 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो दोनों जगह 4 से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, यहां तो 4 से डिवाइड करने पर 8 आ गया और यहां 4 से डिवाइड करने पर आ गया 12 ग्राम। इसका मतलब equivalent weight of Mg is 12 ग्राम, इस तरीके से हम बोलते हैं। तो ये किसके साथ रिएक्शन कराई मैंने, ऑक्सीजन के साथ। अगर मैं यही रिएक्शन करवा दूं क्लोरीन के साथ, ध्यान से देखना जरा सेकंड नंबर पे, अगर मैं क्लोरीन के साथ करा दूं तो मैं कोई नया एलिमेंट से समझा देता हूं। सपोज एल्यूमिनियम की रिएक्शन हो रही है, ठीक है, ध्यान से देखना। एल्यूमिनियम प्लस Cl2 क्या दे रहा है, ये AlCl3 बनाता है, ठीक है। बैलेंस कर लो यहां पर, तो मैं क्या लिखूंगा, यहां कर दूं मैं दो Al लिख दूं और तीन Cl2 कर दूं, तो यहां दो AlCl3 हो जाएंगे, बैलेंस है, ठीक। अब जरा पढ़ लो वेट के फॉर्म में कैसे, टू इंटू ट्वेंटी सेवन ग्राम से ये कितना रिएक्ट कर रहा है, थ्री इंटू सेवेंटी वन ग्राम कर रहा है। तो अगर इसका 35.5 रिएक्ट करे तो इसका कितना होना चाहिए, तो इसके एक ग्राम से निकाल लेता हूं पहले, यूनिटरी मेथड लगा दो, तो two into twenty seven divided by three into seventy one, भाई इतने ग्राम से इतना ग्राम, तो वन ग्राम से आपको डिवाइड करना पड़ेगा, और 35.5 ग्राम से कितना हो जाएगा, टू इंटू ट्वेंटी सेवन इंटू कर दूंगा मैं 35.5 ग्राम एल्यूमिनियम इंटू, नीचे थ्री इंटू सेवेंटी वन आएगा नीचे, और यहां क्या आ जाएगा 35.5। यूनिटरी मेथड लगाया, फिर से समझ लो, टू इंटू ट्वेंटी सेवन था, उससे कितना रिएक्ट कर रहा था, थ्री इंटू सेवेंटी वन, तो वन ग्राम से इतना करेगा, ठीक है, वन ग्राम से इतने ग्राम करेगा तो 35.5 से इतना करेगा। इसको सॉल्व कर लो, 35.5 का डबल हो गया ये, टू से टू उड़ा दो, थ्री से ट्वेंटी सेवन नाइन, मतलब नाइन ग्राम एल्यूमिनियम रिएक्ट करेगा 35.5 ग्राम क्लोरीन के साथ। इसका मतलब equivalent weight of aluminium is क्या आ गया, नाइन ग्राम, ठीक है। इस तरीके से चलना है आपको, बहुत आसान है। एक हाइड्रोजन वाला भी ले लेते हैं, जैसे अगर मैं आपसे बोलूं थर्ड नंबर पे सोडियम ने रिएक्शन करी किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, तो क्या बनाया, NaH बनाया, ठीक है। बैलेंस कर लेते हैं, यहां टू कर दूं और यहां टू कर दूं, तो आप मुझे बताओ जरा कितना कितना रिएक्ट कर रहा है। टू इंटू ट्वेंटी थ्री ग्राम से ये कितना कर रहा है, टू ग्राम कर रहा है, तो इसके वन ग्राम से कितना करेगा, तो टू से डिवाइड कर दो सीधा सीधा, तो twenty three gram Na reacts with one gram H two, मतलब equivalent weight ऑफ Na कितना आ गया, ये आ गया आपका ट्वेंटी थ्री ग्राम। तो आप जरा ध्यान से देखो हो क्या रहा है, ये तो अपन ने रिएक्शन से करा, आपको ऐसे करना नहीं है, ये तो मैं बेसिक समझा रहा था equivalent weight का, आपको रिएक्शन वगैरह ऐसे बार बार बैलेंस करके नहीं लिखना, कुछ भी नहीं करना, बहुत आसान तरीका बता रहा हूं मैं आपको, ध्यान से सुनना। यहां क्या है, equivalent weight जो आया है, Mg का atomic weight कितना होता है 24, उसका आधा आया है, मतलब Mg की जो वैलेंसी है उससे डिवाइड कर दो 24 बाई टू, तो क्या आ गया 12। एल्यूमिनियम की जो वैलेंसी है 27 बाई थ्री होती है एल्यूमिनियम की, ठीक है, तो 9 आ गया। सोडियम की वैलेंसी 27 बाई, अ, 23 बाई 1, सोडियम का atomic weight 23 होता है ना, तो 23 बाई 1, तो इसका equivalent weight आ गया। मतलब सीधा सीधा फंडा ये है जो मैं यहां लिख रहा हूं, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। क्या equivalent weight निकालना हो तो एटम होगा तो atomic weight, मॉलिक्यूल होगा तो molecular weight, divided by valency factor या n factor लिखते हैं अपन, n factor लिखो या फिर एक्स फैक्टर भी लिखते हैं या फिर valency factor.
valency factor. तो आप इनमें से कोई भी ले सकते हो, n factor, एक्स फैक्टर या फिर valency factor. मेन कहानी क्या है, आपको ये n factor पता होना चाहिए। दो आर लिख दिए, एक आर आएगा, ठीक है। आपको ये n factor पता होना चाहिए। n factor या valency factor अगर आप निकालना सीख गए या समझ गए जो मैं समझाने वाला हूं अगला टॉपिक, तो आपका equivalent weight वाला क्वेश्चन कभी गलत नहीं होने वाला है, ठीक है। तो मेन फोकस किस पे करना है हमें, n factor पर। तो अब ये नोट कर लो, फिर मैं आपको n factor बताता हूं अलग-अलग केसेस में n factor कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो फटाफट से इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं n factor. ये समझना जरा ध्यान से ये वाला टॉपिक, ये समझ में आ गया तो काम हो गया अपना, ठीक है। तो n factor, एक्स फैक्टर या valency factor कैसे निकालते हैं, अलग-अलग केसेस इसके होते हैं, ठीक है। Equivalent weight अगर कैलकुलेट करना है तो molecular weight या atomic weight divide by n factor करना है, और n factor अगर आप समझ गए तो काम हो गया। देखना ध्यान से, n factor निकलता है केस वन, सबसे पहले स्टार्ट कर रहा हूं केस वन फॉर एसिड्स। मैं आपको सभी का बताता हूं, acid base, salt, oxidising agent, reducing agent, सबका। फॉर एसिड्स, अगर मैं एसिड्स की बात करता हूं तो n factor यहां पर होता है, n factor is equal to number of, ध्यान से सुनना, number of H plus ions, H plus ions furnish in solution per molecule of acid. Acid के एक मॉलिक्यूल ने कितने H प्लस आयन फर्निश किए उसको बोलते हैं क्या, n factor, मतलब कितने H प्लस आयन प्रोड्यूस किए, आप तो ये समझ लो। कैसे चेक करेंगे, कुछ एग्जांपल से चलेंगे। जैसे H2SO4, अगर इसने सॉल्यूशन में एक H प्लस दिया तो ये क्या बना लेगा, HSO4 नेगेटिव. तो इस रिएक्शन में H2SO4 का n factor हुआ क्या, वन। और इस रिएक्शन में equivalent weight क्या हुआ H2SO4 का, मैं मॉलिक्यूल के molecular weight को कैपिटल M बोलूंगा, ठीक है। तो capital M divided by n factor क्या है, वन। इसका molecular weight निकाल सकते हो आप, कितना होता है 98, ठीक है, atomic weight का सम करके निकाल लेना, तो M बाय वन मतलब 98। तो n factor जो होता है वो रिएक्शन पे डिपेंड करता है, मतलब कितने H प्लस आयन फर्नेस हो रहे हैं। मान लो H2SO4 ने सिर्फ एक mole NaOH के साथ रिएक्शन करी तो क्या बनाएगा यहां पर, H2O बन जाएगा, भाई एक H प्लस न्यूट्रलाइज करेगा और यहां NaHSO4 बन जाएगा। इस तरीके से होता है, मतलब जितने H प्लस आपको मिल रहे हैं वो n factor हो जाएगा। जैसे अगर मैं आपसे बोलता हूं H2SO4 ने दो H प्लस दिए plus SO4 two minus, तो equivalent weight क्या होगा? सबसे पहले n factor बता दो, तो n factor अब दो हो जाएगा, क्यों? दो H प्लस दिए, ठीक, तो equivalent weight क्या हो गया? M बाय टू, मतलब ninety eight by two, forty nine। इस तरीके से आप निकाल सकते हो। अब ये पता कैसे चलेगा कि कितने H प्लस देगा? आपको रिएक्शन में दिया जाएगा। अगर मान लो नहीं दिया है, ऐसा भी होता है नहीं दिया है, तो हम मैक्सिमम देख लेते हैं कि मैक्सिमम कितने H निकाल सकता है। अब ये कैसे पता चलेगा कि कौन से H निकलने हैं? आपको एसिड में यह ध्यान रखना है कि जो ऑक्सीजन से जुड़े हुए H हैं, ऑक्सी एसिड में ऑक्सीजन से जुड़े हुए H हैं वो ले लेना, और हाइड्रा एसिड में जो भी एलिमेंट है उससे जुड़े हुए, हाइड्रा एसिड मतलब HCl, HBr, HI, HF, इनसे जितने H जुड़े हुए हैं, एक ही जुड़ा हुआ है ना। तो ऑक्सी एसिड की अगर बात करूं तो जितने H ऑक्सीजन से जुड़े हैं वो सबके सब निकलेंगे कब? जब मैक्सिमम n factor आपको बोले। अब मैक्सिमम तो बोलता नहीं है, तो वो सीधा सीधा ये बोल देता है कि what is the n factor of H2SO4, और रिएक्शन नहीं दी है तो हम मैक्सिमम दो मान के चलेंगे। लेकिन आपसे ऐसा बोल दे what is the n factor of H2SO4 in following reaction, तो n factor वन हो जाएगा। तो n factor H2SO4 का वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है। बहुत ध्यान से सुन लो, कान खोल के सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बाद में बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा आपको अगर आपने ये पॉइंट स्किप कर दिया तो। फिर बोल रहा हूं, H2SO4 का n factor एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है। अगर रिएक्शन देकर बोलें तो ये देख लेना कितने H निकल रहे हैं, एक निकल रहा है या दो निकल रहे हैं। अगर रिएक्शन नहीं दी, सीधा यही बोल दिया what is the n factor of H2SO4, कोई रिएक्शन नहीं है तो मैक्सिमम लेके चलेंगे, मतलब दो होगा। समझ गए बात को, है ना? तो इस तरीके से होता है ये। और एग्जांपल बताता हूं मैं आपको इसके, देखना। H3PO4 की अगर बात करूं, H3PO4 की, अगर उन्होंने ऐसा लिखा है H plus plus H2PO4 negative, बताओ कितने H प्लस निकले? एक ही निकला, तो n factor क्या हो गया इसका वन, और equivalent weight H3PO4 का, इसका रिएक्टेंट का बता रहा हूं ना, ये क्या हो जाएगा, इसका molecular weight divided by one, और इसका molecular weight आप निकाल लेना 98 होता है। जो molecular weight H2SO4 का होता है वही H3PO4 का होता है। ठीक, आगे बढ़ना, H3PO4 में से उन्होंने आपसे बोला है ऐसा कि भैया दो H प्लस निकल गए, तो बताओ equivalent weight क्या है, तो आप बोल दोगे सर M बाई टू है। क्यों? अब n factor क्या हो जाएगा दो, क्योंकि दो H प्लस दिए। अगर उन्होंने ऐसा लिखा है H3PO4 तीन H प्लस निकल गए और PO4 थ्री नेगेटिव, तो equivalent weight क्या हो जाएगा M डिवाइडेड बाय तीन, क्यों? तीनों H प्लस निकल गए। अगर उन्होंने कुछ नहीं बोला है तो मैक्सिमम लेके चलेंगे जो कि इसका तीन होता है।
अब कुछ ऑक्सी एसिड के स्ट्रक्चर आपको पता भी होने चाहिए, तभी आप n factor वाले क्वेश्चन भी सही कर पाओगे। केमिकल बॉन्डिंग हम इसलिए पढ़ते हैं, तो केमिकल बॉन्डिंग में जो मैंने oxy acid of phosphorus, oxy acid of sulphur, chlorine बता रखे हैं, नाइट्रोजन बता रखे हैं, वो अच्छे से आप याद करना, ठीक है। जैसे H two S O four का स्ट्रक्चर अगर बात करूं तो S double bond O double bond O, O के साथ एच होता है और ओ के साथ एच होता है, तो ऑक्सीजन से जुड़े हुए एच निकलते हैं, या तो ये निकल सकता है या दोनों निकल सकते हैं, ठीक है। वैसे ही एच थ्री पी ओ फोर का स्ट्रक्चर अगर मैं बनाऊं तो एच थ्री पी ओ फोर का ऐसा होता है, P double bond O, O H, O H और ओ एच। कितने एच निकल सकते हैं? एक निकल सकता है, दो और तीन, ऐसा ओ से जुड़ा हुआ एच होना चाहिए, ध्यान से देखना। आगे बढ़ता हूं मैं, और एग्जांपल देखो, एच थ्री पी ओ थ्री, अगर उन्होंने ऐसा लिखा है H plus plus H P O three H two P O three negative, ऐसा एक एच निकाल दिया तो क्या बनेगा, H two P O three negative, तो equivalent weight क्या हो जाएगा, एम डिवाइडेड बाय वन, मतलब इसका n factor वन है, एक ही एच प्लस निकल रहा है, सिंपल, समझ गए हो गया बात को। एच थ्री पी ओ थ्री में से ऐसा बोला, दो एच प्लस निकाल दिए plus H P O three two negative, तो equivalent weight क्या हो जाएगा, एम डिवाइडेड बाई टू, सही है। तो इसका n factor क्या हो गया, दो। अब वो ऐसा नहीं देंगे आपको कि तीन एच प्लस निकल गया, क्यों, इसमें तीन होते ही नहीं आयनाइजेबल, क्यों, स्ट्रक्चर से चलेंगे। एच थ्री पी ओ थ्री का स्ट्रक्चर होता है ऐसा, P double bond O, O H, O H और एच, तो जो तीसरा एच है वो फॉस्फोरस से जुड़ा है, ये आयनाइजेबल नहीं होता। आयनाइजेबल कौन सा होता है, जो ये वाले होते हैं, ऑक्सीजन वाले। तो एक हो सकता है और मैक्सिमम दो हो सकता है इसका n factor. आपको अगर स्ट्रक्चर नहीं पता तो कई लोग गलती कर जाते हैं, क्या, अरे एच थ्री पी ओ थ्री लिखा है, अगर आपसे बोल दे ऐसा बिना रिएक्शन के what is the n factor of H three P O three, तो कई लोग क्या है गलती ये कर देते हैं, अच्छा तीन एच दिख रहे हैं तीन निकाल दो, ऐसा नहीं करना है ना, ऐसा कभी मत कर देना, गलत हो जाएगा मामला। अगला देखना जरा, एच थ्री पी ओ टू, अगर इसमें से मैं एक एच प्लस निकालूं तो कैसा दिखेगा, H two P O two negative, equivalent weight क्या हो जाएगा, कितने एच प्लस निकले, एक, तो एम बाई वन, तो इसका n factor क्या है, वन है। समझ रहे हो बात को। अब इसमें से बाकी एच नहीं निकलते, क्यों, अब इसके स्ट्रक्चर पे चलेंगे। एच थ्री पी ओ टू का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, P double bond O, O H, H और एच, तो ये फॉस्फोरस से जुड़े हुए एच होते हैं। फिर से वही गलती यहां भी लोग करते हैं, अच्छा एच थ्री पी ओ टू का n factor तीन होना चाहिए, क्यों तीन एच दिख रहे हैं, ऐसे मत कर देना। जितने आयोनाइजेबल एच होते हैं वो n factor होता है, ऐसा नहीं कि भावना में बह जाओ कि अच्छा तीन एच दिख रहा है निकाल दो, कौन टेंशन ले स्ट्रक्चर वगैरह की, ऐसा गलत हो जाएगा। फिर एच थ्री पी ओ टू में से एक ही एच प्लस निकल सकता है, क्यों, वो ऑक्सीजन से जुड़ा है, बाकी फॉस्फोरस से जुड़े हैं, वो थोड़ी निकालना है। समझ गए बात को। तो ये मैंने n factor आपको एसिड का समझा दिया। अब इसमें एक दो बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट भी होते हैं, तो पहले आप ये नोट करो, फिर मैं आपको लिखवाता हूं।
चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट में लिखवा रहा हूं यहां पर, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। M I most important point बोल रहा हूं मैं इसको, मुंबई इंडियंस नहीं है ये, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट एम आई के बारे में अपन समझ रहे हैं। एच थ्री बी ओ थ्री का n factor, बहुत सारे लोगों को इसमें बड़ी तकलीफ होती है कि इसका n factor 1 लें, 2 लें, 3 लें या मैक्सिमम 3 लें, क्या करें। तो मैं आपको पहले ही बता दूं कि एच थ्री बी ओ थ्री का n factor जो होता है वो 1 होता है, हमेशा हमेशा 1 है। क्यों? क्योंकि एच थ्री बी ओ थ्री की अगर मैं रिएक्शन लिखता हूं किसके साथ, ध्यान से देखना, इसकी अगर एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन लिखता हूं तो रिएक्शन कुछ ऐसी होती है इसमें, बी ओ एच फोर नेगेटिव और एच प्लस। ऐसा क्यों होता है, ध्यान से समझना। ये जो बी है, बी के साथ 3 ओ एच है। अब इस बोरोन के पास इलेक्ट्रॉन तो 6 है, क्यों? 1 2 3 4 5 6। इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा, तो ये अपने H प्लस नहीं निकालता, ये अपने H प्लस नहीं निकालता, ये ऑक्टेट पूरा करने के लिए NaOH में से OH माइनस ले लेता है, और OH माइनस ये ले लेगा तो ऐसा बना लेगा, 3 OH पहले थे, एक OH और आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया। तो कितने H प्लस इसने फर्निश किए? एक। तो इसका n factor हमेशा 1 होता है, ध्यान रखना। और इसके बारे में एक बहुत ही फेमस पॉइंट है, कई बार पूछा गया एग्जाम में, फिर से ध्यान से लिखना इसको, क्या कि एच थ्री बी ओ थ्री जिसको बोरिक एसिड भी बोलते हैं, boric acid is a weak monobasic non protic Lewis acid. फिर सुन लो क्या बोला मैंने, एच थ्री बी ओ थ्री एक वीक एसिड है, क्यों? अपना H प्लस नहीं दे रहा। मोनोबेसिक है क्योंकि एक H प्लस दे रहा है, नॉन प्रोटिक है क्योंकि अपना H नहीं दे रहा, लुईस एसिड है, लोन पेयर एक्सेप्टर है। ये सारी बातें, मतलब एक ही पॉइंट में बहुत सारी बातें लिख दी, वीक एसिड भी, मोनोबेसिक भी, नॉन प्रोटिक भी, लुईस एसिड भी, ऐसा है, ठीक है। तो ये कहानी हो गई एच थ्री बी ओ थ्री की, ध्यान रखना n factor 1 होता है। कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं अपन, साथ साथ क्वेश्चन भी करेंगे तो आपको एप्लीकेशन भी समझ में आ जाए कैसे एप्लीकेशन करना आपको। Find equivalent weight of following acid, देखना जरा, एच एन ओ थ्री, कुछ नहीं लिखा, रिएक्शन नहीं दी, आप तो सीधा मैक्सिमम ले लो कितना, तो ये कितने H दे सकता है, एक H दे सकता है, क्यों? ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ होता है एच एन ओ थ्री का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए, ऐसा होता है एच एन ओ थ्री का। तो इसका n factor क्या हो गया 1, और equivalent weight क्या हो जाएगा, molecular weight divide by 1। M आप निकाल लेना, ठीक है, आप molecular weight तो सबके निकाल ही लोगे ना, H का 1 होता है, इसका 14 होगा और इसका 16 टू 3 कर लेना। H C L O four, light गई, आ गई, चल जा, हम्म, एच सी एल ओ फोर, H C L O four देखना, एच ओ सी एल, एक दो तीन, एक आयोनाइजेबल एच जुड़ा है, n factor 1, तो equivalent weight क्या आ गया, M by one. Molecular weight आप इसका निकाल लेना, one plus thirty five point five plus sixteen two four. H two S two O seven, oleum, oleum कैसा होता था, ऐसा सॉस लिंकेज होती थी इसमें एक, ऐसा ऐसा ओ एच ओ एच ऐसा। तो n factor इसका कितना, दो ionizable H, equivalent weight is M by two. इसका molecular weight निकाल के पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब रिएक्शन दे रखी है और equivalent weight निकालना है एच टू एस ओ फोर और एच थ्री पी ओ फोर का। मुझे एक बात बताओ, इसको देखो और इसको देखो, और तब तक देखो जब तक अच्छा ना लगे। अब इसको देखो और इसको देखो, ये बताओ कितने एच निकल रहे हैं। H two S O four, N H S O four, एक ही एच निकल रहा है, मतलब इसका n factor 1। तो equivalent weight is equal to M by one. H two S O four का equivalent weight is equal to M by one, ध्यान रखना, रिएक्शन दी है। इसको देखो, इसको देखो, इसको तो देखो, देखो एच थ्री पी ओ फोर और N A two H P O four, कितने एच निकल गए, इसको और इसको देख के बताओ कितने एच निकल गए, दो एच निकले, तभी तो दो एन ए आए। तो इसका n factor क्या आ गया, 2। तो equivalent weight is equal to M by two, answer. समझ गए बात को, कभी गलत मत करना, बहुत मेहनत से समझाया मैंने, है ना। चलो फटाफट से नोट करो, फिर बेस पे चलते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। एसिड का हमने पढ़ लिया, बेस का पढ़ लेते हैं। देखो case 2 for bases, n factor क्या होता है, जैसा एसिड का हमने लिखा था वैसा ही बेस का है क्या, number of OH minus ions furnace in solution per molecule of base. Acid के लिए H प्लस, बेस के लिए OH माइनस, खत्म हो गया। देखो अगर मैं आपसे बोलूं ऐसा ऐसा NaOH, तो NaOH को ब्रेक करोगे क्या बनेगा, Na प्लस OH माइनस, कितने OH दिए, एक दिए, तो n factor क्या हुआ, 1 हुआ। equivalent weight क्या आया, M बाय वन, M मतलब इसका molecular weight, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं आपसे बात करूं क्या, BaOH होल ट्वाइस, अगर इसने ऐसा बनाया BaOH प्लस और एक ही OH माइनस दिया तो इसका n factor 1 हुआ और equivalent weight क्या आया, M बाय वन आया, ठीक है। इसी तरीके से अगर BaOH होल ट्वाइस ने Ba2 प्लस बनाया और दो OH माइनस दिए तो अब n factor 2 आया और equivalent weight आया M बाई टू। क्यों 2 दिए, तो ये एक भी दे सकता है, दो भी दे सकता है, रिएक्शन नहीं दी है, मैक्सिमम लेके चलेंगे 2 मान लेंगे। अगला देखना जरा, अगर मैं बोलूं AlOH होल थ्राइस, अगर इसने ऐसा ऐसा किया, कैसा कैसा, ऐसा ऐसा, तो ये बनाएगा ऐसा, देखो एक OH निकाल देगा, तो इसका n factor क्या हुआ, वन हुआ, equivalent weight क्या आया, m बाय वन। बहुत सिंपल है, देखते जाओ, ठीक है। अगला देखना जरा, A L O H whole thrice क्या आया, A L O H two plus और दो ओ एच माइनस, तो n factor अब क्या हुआ, कितने OH निकल गए, दो निकल गए, तो n factor दो आया, equivalent weight क्या आया, m बाय टू, ऐसा हो गया। अगला देखना जरा, अगर ऐसा लिखा है A L O H whole thrice, A L three plus तीन ओ एच माइनस, तो n factor क्या हो गया, तीन, equivalent weight क्या हो गया, m बाय थ्री। मुझे पता है तुम लोगों को बहुत मजा आ रहा है, ठीक है, समझ में तो आ रहा है ना। देखो एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, कुछ नहीं दिया मैक्सिमम मान के चलेंगे तीन। यहां कुछ ऐसा एक्सेप्शन नहीं है जैसा एसिड में था एच थ्री बी ओ थ्री वाला, ठीक है, ध्यान से, और एक एच थ्री पी ओ टू वाला भी ध्यान रखना दिमाग में। Find equivalent weight of M G H whole twice, कुछ नहीं दिया, सिर्फ कंपाउंड दिया है, कितने OH दिख रहे हैं, दो, तो यहां आप चमकते हुए ले दिया करो, कितने OH दिख रहे हैं, दो, मतलब सीधा डायरेक्ट, यहां कोई एक्सेप्शन वाली बात ही नहीं है। तो OH दो है, n factor दो हो गया, equivalent weight हो गया MgOH होल ट्वाइस का molecular weight बाय टू, सिंपल। अगला देखो, अब रिएक्शन दे दी, अगर रिएक्शन दे दी तो एक OH निकल जाएगा, तो इसने एक OH निकाला, n factor क्या आया, वन आया, और n factor वन आया तो equivalent weight आया m डिवाइडेड बाय वन, सही है ना, क्यों एक ही OH निकला ना। देखो इसको, देखो इसको तो देखो, ये देखो इसको कितने OH निकले, दो OH थे, यहां एक OH बचा, मतलब एक निकला तभी तो एक Cl आया, समझ रहे हो, तो n factor वन। ऐसे करना है आपको। एसिड हो गया, बेस हो गया, अब चलेंगे सॉल्ट पर, नोट करो इसे। चलो आगे बढ़ते हैं केस नंबर थ्री पर, फॉर सॉल्ट। सॉल्ट के लिए सिंपल सा है, n factor is equal to total positive charge, total positive charge और टोटल नेगेटिव चार्ज। या तो आप टोटल पॉजिटिव चार्ज लो या टोटल नेगेटिव चार्ज लो, काम हो गया। देखो अगर मैं आपके सामने लिखता हूं NaCl, तो NaCl को तोड़ा Na प्लस और Cl माइनस, या तो आप पॉजिटिव लो या नेगेटिव लो, पॉजिटिव लिया करो भाई, पॉजिटिव रहोगे तो बहुत अच्छा रहेगा जिंदगी में। तो Na प्लस पॉजिटिव ले लो, ठीक है, तो n factor क्या हो गया, सीधा सीधा वन, इधर लिख दो n factor क्या हो गया इसका वन, टोटल पॉजिटिव लेना, ठीक। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं M G C L two, M G C L two, तो देखना जरा M G two plus plus two C L minus, total positive charge दो, n factor दो, बहुत आसान है। अगर मैं लिखता हूं A L C L three, A L three plus तीन C L minus, n factor total positive charge तीन, equivalent weight बता दो, n factor निकाल लिया तो एम बाई वन, इसका बता दो एम बाई टू, इसका बता दो एम बाई थ्री। कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत आसान है। के सी एल को तोड़ लो ना जरा, क्या आएगा, K plus C L minus, n factor one, equivalent weight M by one. ठीक है, आप यहां भी चार्ज लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैं तोड़ के दिखा देता हूं ताकि आपको समझ में थोड़ा और आ जाए। सी ए टू प्लस दो C L minus, n factor क्या, कितना पॉजिटिव चार्ज है टोटल, दो, equivalent weight M by two. अगला ध्यान से देखना, B A three P O four whole twice, तो ये आएगा तीन बी ए टू प्लस और दो आएंगे क्या, phosphate ion P O four three minus. अब देखना जरा, टोटल पॉजिटिव चार्ज लेना है आपको, टोटल मतलब जितने mole बन रहे हैं वो सारे लेना है, ठीक है। तो टोटल पॉजिटिव बोलूंगा तो मैं इन इनका मतलब तीन बी ए टू प्लस का, तो टोटल सिक्स आ गया, तो n factor क्या हो गया, सिक्स हो गया। ध्यान से सुन लो, कई लोग यहाँ टू लिख देते हैं, गलत हो जाता है। जितना भी mole बन रहा है वो उससे मल्टीप्लाई कर दो आप, है ना। तो n factor सिक्स हो गया, तो equivalent weight क्या आ गया, यम बाय सिक्स, ठीक है। अगला देखना जरा, A L two S O four whole thrice, दो A L three plus plus तीन S O four two minus, तो टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना आ गया, अगेन सिक्स, तो equivalent weight आ जाएगा यम डिवाइडेड बाय सिक्स। और molecular weight इन सब के तो आप निकाल ही लोगे, ठीक है, उसको पुट करके आंसर निकाल सकते हो। मेन फंडा किसका है, n factor का है, ठीक है। फटाफट से इसको नोट करो, सॉल्ट तक पहुंच गए। अब जो अगला केस है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट केस है, क्योंकि अब हम Redox Reactions के लिए स्टार्ट करेंगे और Redox Reactions वाला चैप्टर ही अपना चल रहा है, ठीक है। तो अब जो n factor मैं पढ़ाने वाला हूं वो बहुत ध्यान से देखना, ठीक, फटाफट से इसको नोट करो।